नमस्ते बच्चों, बोलती बुक्स वेद अंचली चानल पर आपका स्वागत है, आज हम एक प्यारी सी कविता पढ़ेंगे, कविता का नाम है खिलोने वाला, इसे लिखा है सुभद्र कुमारी चौहान ने, आओ पढ़ते हैं कविता, हरा हरा तोता पिंजरे में, गेन एक प कही तरीके सुन्दर खे, चाबी भर देने से भगबग करती चलने वाली रे, गुडिया भी है बहुत भली सी, पहने कानों में बाली, छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली, छोटे छोटे धनुजबान हैं, है छोटी छोटी तलवार नई खिलोने लेलो भईया, जोड जोड से वे रहा पुकार, मन्नुने गुडिया लेली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है, मा से लेने को साड़ी, कभी खिलोने वाला भी मा क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है दिये पैसे चार, कौन खिलोना लेता हूं मैं, तुम भी मन से करो विचार, तुम सोचोगी मैं ले लूँगा, तोता, बिल्ली, मोटर, रेल, पर मा, यह मैं कभी न लूँगा, यह तो है बच्चों के खेल, मैं तलवार खरीदूँगा मा, या मैं लूँगा तीर कमान, जंगल में जा, किसी ताड़का को मारूँगा, राम समान, तक पस्वी यक करेंगे, असरों को मैं मार भगाऊंगा, योही कुछ दिन करते करते राम चंद्र बन जाऊंगा, यही रहूंगा कौशल लिया, मैं तुमको यही बनाऊंगा, तुम कह दोगी वन जाने को हस्ते हस्ते जाऊंगा, पर मा, बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा, दिन भर घूमूंगा जंगल में, लौट कहां पर आऊंगा, किस से लूंगा पैसे, रूठूंगा तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मन चाही चीजे देगा, आप लोगों का फेवरिट खिलोना कौन सा है, मुझे तो गुरिया के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता है